आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। जीएसटी कॉम्पनसेशन की बात करेंगे। कॉम्पनसेशन मतलब क्या, हर्जाना होता है ना, कि मतलब जैसे मैंने बहुत आपको दुश्मनी निकाल ली और मैंने आपसे बोला क्या है तुमको बर्बाद कर दूंगा, फिर मुझे एहसास हुआ तो मैंने कॉम्पनसेट किया। सरकार कॉम्पनसेट करती है ना कि आ, आ, जैसे आ, कुछ ऐसा हादसा हो गया, कोई डिजास्टर आ गया, तो सरकार कॉम्पनसेट करती है, भाई पैसा देती है, तो जो भी आपका नुकसान हो वो हम देंगे, कॉम्पनसेशन ये होता है। तो अब गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स की बात करें, जीएसटी जीरो पाँच बारह अट्ठारह अट्ठाईस परसेंट, पाँच स्लैब्स हैं। सारे टैक्सेस को हटा के एक टैक्स जब से जीएसटी आया है तब से लेकर अभी तक पिछले तीन सालों में, पिछले चार सालों में आप समझिए साढ़े तीन साढ़े छः हज़ार बाद इसको बदला गया है। मेरे मेरे जो सीए हैं वो बताते हैं कि ये हम किताबें खरीद के लाए थे जीएसटी की, उस समय जब आया था। चलो मुझे कमेंट बॉक्स में बता कौन सा अमेंडमेंट एक्ट था। तो भाई ये जो किताबें खरीद के लाए थे अब सब बेकार हो गई हैं, आठ आठ हज़ार की किताबें सब बेकार, क्योंकि सब चेंज हो गया। शुरुआत में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी जीएसटी पोर्टल की प्रॉब्लम, लेकिन अब काफ़ी कुछ आसान हो गया भाई, जीएसटी सबको देना है, गुड्स एंड सर्विसेज पे लगता है, ठीक है। तो ये बड़ी दिक्कत है, ठीक है। पहले तो जीएसटी में सारे राज्यों को बनाना, अभी पेट्रोल और टोबैको जीएसटी से बाहर है, क्योंकि आपको पता है कि जो राज्य सरकार है, राज्य सरकार को टैक्स मर जाएगा ना, लेकिन केंद्र ने वादा किया था कि भाई बिल्कुल आप परेशान मत हो भाई, तीन जीएसटी ना, स्टेट जीएसटी, सी जीएसटी, आई जीएसटी, आप बिल्कुल परेशान मत हो, जो भी टैक्स आएगा हम आपको पूरा देंगे। वैसे भी सेवेंटी, ये फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन में तो भाई डेवोल्यूशन 41% तक हो गया है। तो केंद्र ने बोला कि आप बिल्कुल परेशान मत हो भाई, जीएसटी आएगा यार, जीएसटी लो और बढ़िया से पैसा लो अपना, क्या फालतू इतने सारे टैक्सेस लगा के रखे हुए हैं। तो सारे राज्यों को मना और सब राज्य मान भी गए, क्योंकि राज्यों का टैक्स मर जाता भाई, राज्य ज्यादा पैसा कमाते नहीं, ज्यादा, वैसे भी राज्यों की ज्यादा कमाई नहीं है। तो अब लेकिन पेट्रोल सबसे इंपॉर्टेंट, इलेक्ट्रिसिटी को वैसे हालांकि अब कुछ अभी जो जीएसटी काउंसिल मीटिंग थी उसमें बहुत सारे प्रोडक्ट जो है वो जीएसटी के अंदर आए, लेकिन पेट्रोल और ये टोबैको, अल्कोहल, ये सब अलग रखा था, ठीक है, कि इसको जीएसटी में, क्योंकि राज्य इससे बहुत पैसा कमाता है। तभी कहते हैं ना भाई, अगर कोई राज्य शराब को बैन कर रहा है उसकी दाद देनी चाहिए, शाबाशी दो, क्योंकि उसका 50% रेवेन्यू गया शराब से, सब बहुत पैसा, शराब और पेट्रोल इन दोनों से बहुत पैसा कमाता है राज्य। तो अब सेंटर ने वही है, जीएसटी काउंसिल ने भैया जो बोरोइंग्स होती हैं वो लेनी शुरू कर दी है। तो सेंटर ने अब डिसाइड किया है कि भाई हमको बोरो करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों कोविड नाइनटीन पैंडेमिक और बहुत सारी चीजों की वजह से बोरोइंग्स जो हैं वो इंपैक्ट हुई, मतलब जीएसटी इंपैक्ट हुआ, जीएसटी में हमको शॉर्टफॉल देखने को मिला, भयानक शॉर्टफॉल देखने को मिला। तो सेंटर ने यही डिसाइड किया है कि जो भाई जितना शॉर्टफॉल है 1.1 लाख करोड़ जो लोन्स स्टेट को देने हैं, बोरो करना पड़ेगा भाई, लेना पड़ेगा। ये सिरदर्दी है, सर, सरकार के लिए भी सिरदर्दी है और राज्यों के लिए भी सिरदर्दी है। तो वही है, कैसे कॉम्पनसेट करें राज्यों को, पैसा कैसे दे।
पहले क्या था, जीएसटी से पहले स्टेट के पास पावर थी इनडायरेक्ट टैक्स की, जीएसटी के बाद सब खत्म, अब सेंटर के पास। अब सेंटर ने बोला था 2017 में कि हम तुमको वादा करते हैं, वादा रहा प्यार से प्यार का, कि तुमको जो भी लॉस हो रहा है हम देंगे तुमको, तुम बिल्कुल परेशान मत करो, तुमको स्टेट जीएसटी तो अलग है लेकिन कॉम्पनसेशन भी तुमको मिलेगा। कॉम्पनसेशन को कैलकुलेट करने का बाकायदा फॉर्मूला बनाया गया। 2015 बेस ईयर था, कॉम्पनसेशन सेस लगाया गया लग्जरी गुड पे, सिन वही जो जैसे शराब टोबैको ये सब सिन गुड्स, लेकिन राज्यों को कुछ नहीं मिला। जो बोरोइंग्स होगी उसका ज्यादा इंपैक्ट तो नहीं होगा फिस्कल डेफिसिट। हमने बता कल बात की थी, फिस्कल डेफिसिट जो है दोस्तों फरवरी की न्यूज है वो 145% तक चला गया, डेढ़ गुना ज्यादा सब कोविड पैंडेमिक की वजह से। तो फिस्कल डेफिसिट पे तो कोई ज्यादा इंपैक्ट नहीं होगा क्योंकि यहां पे सेंटर एक मीडिएटर है, बस सेंटर लोन ले रहा है, that's it, और स्टेट को पास करेगा। वही है कि मैं आप आए मेरे पास, महाराज आम, हमको पैसा चाहिए, हमने कहा बिल्कुल हम तुमको पैसा देंगे, खूब पैसा देंगे, लेकिन अब मैं पैसा कहां से दूंगा, मेरे पास खुद पैसा नहीं है, तो मैं तुमको पैसा दूंगा कहीं से बोरो करके, लोन लेके। तो यही सेंटर कर रही है कि सेंटर बोरो कर रही है और स्टेट को लोन्स दे रही है, ठीक है, मतलब स्टेट को पैसा दे रही है, सेंटर लोन ले रही है। यही चीज। अब कॉम्पनसेशन सेस का कलेक्शन आप देख लीजिए पैंसठ हजार करोड़, अब ये 2.35 लाख करोड़ इतना होना चाहिए था, तो 1.1 लाख करोड़ का डेफिसिट है। दिमाग खराब हो गया भाई कि क्या सोचा था क्या हो गया। हमने सोचा था इतना पैसा आएगा और आया खाली पैंसठ हजार करोड़, तो एक लाख करोड़ कहां से देंगे? तो लोन लो भाई, क्या करोगे, क्योंकि आपको स्टेट को तो पैसा देना ही है ना। तो दो तरीके के हैं जो सेंटर ने बताया जीएसटी शॉर्टफॉल, दो तरीके के, जीएसटी का इंप्लीमेंटेशन और कोविड नाइनटीन की वजह से, which was termed as the act of God. वाह वाह वाह, ये चीज है, जैसे कोविड नाइनटीन एक्ट ऑफ गॉड है, तो भाई अब जो शॉर्टफॉल हुआ है एक्ट ऑफ गॉड भगवान की वजह से, तो हम हमने अपना पल्ला झाड़ लिया। वही पहले, पहले की तरह मुझे याद आ गया हिस्ट्री में, नहीं अरे भैया बहुत टैक्स मत लगाओ या हमसे पैसा मत लो, इतना लगाना हम कहां से देंगे, अरे नहीं ये भगवान की है, ये भगवान की लीला है भाई, भगवान ने इतनी बारिश कर दी, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, तो भाई पैसा तो देना पड़ेगा या अपना पल्ला झाड़ने के लिए। तो यहीं पे सरकारें बोलती है भाई ये एक्ट ऑफ गॉड है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारा पैसा हम नहीं दे सकते, हम क्या करें, हमारे पास खुद ही पैसा नहीं है, भगवान ने ऐसा कर दिया। तो, अ, यही चीज है। लेकिन सेंटर ने पहले ही बोल दिया था कि भाई देखो कोविड नाइनटीन की वजह से हम कॉम्पनसेट नहीं, कोविड नाइनटीन की वजह से जो कॉम्पनसेशन है वो हम नहीं देंगे, वो हमारे उसमें नहीं आता है।
Economic स्लोडाउन ने जीएसटी और सेस कलेक्शन दोनों को ही रिड्यूस किया। 40% गैप आ गया था। कॉम्पनसेशन पेड और सेस जो कलेक्ट हुआ उसमें 40% का गैप, गैप था। आप विश्वास करोगे? जितना कॉम्पनसेट किया, जितना पैसा दिया वो ज्यादा था, सेस कम था, बहुत गैप। सरकार के ऊपर बर्डन आएगा नहीं ये। स्टेट जीएसटी गैप रेवेन्यू आपको पता है कितना था? 3 लाख करोड़ के आसपास, और सेस कलेक्शन खाली 65,000 करोड़। वही तो GST Compensation एक्ट 2017 के हिसाब से कि भाई जो स्टेट है, जो राज्य है, they would be compensated अगर पहले 5 साल जीएसटी इंप्लीमेंटेशन में आपको कोई लॉस होता है, क्योंकि राज्यों का राज्य टैक्स कमाते थे, अब राज्यों का टैक्स गया, सब जीएसटी के अंदर आ गया, तो इसके तहत अगर आपको कोई भी लॉस होगा 2022 तक बस, इसके बाद नहीं, वो हम आपको देंगे। अब यही सेस लगाया जाता है इस पे, सिन और luxury goods, tax on tax. लेकिन वही राज्य जो है वो मानते ही नहीं है। राज्य बोलते हैं पैसा तो मिलता नहीं है। तो सेंटर के पास दो ही ऑप्शन है, स्टेट्स को उन्होंने दो ऑप्शन दिए हैं कि अगर आपको पैसा चाहिए तो आपको स्पेशल विंडो दी जाएगी, स्टेट को 97,000 करोड़ रुपए दिए जाएँगे at a reasonable rate of interest, और आप 5 साल बाद जीएसटी इंप्लीमेंटेशन के 2022 के बाद आप इसको पे करना, ये बोला गया था। और ये कौन देगा? आरबीआई। दूसरा ऑप्शन ये है कि दो लाख पैंतीस हजार, दो लाख पैंतीस हजार, मतलब दो, हाँ, इस दो लाख पैंतीस हजार करोड़ का जो गैप है, बोरोइंग्स करेंगे स्टेट से इन कंसल्टेशन विथ आरबीआई। लेकिन सारे राज्य बोले कि भैया ये क्या बकवास है, हम इसके अगेंस्ट हैं, हम ये नहीं करेंगे। दोनों ही ऑप्शन को रिजेक्ट कर दिया। तो ये मैं आपको बता ही चुका हूं। सेस क्या होता है भाई? Tax on tax, cess surcharge, surcharge tax on tax होता है, स्पेसिफिक पर्पस के लिए लगाया जाता है, ठीक है। आर्टिकल टू दो सौ सत्तर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, यार बहुत इंपॉर्टेंट, ये वन वर्ड में भी आ सकता है और UPSC में भी आ सकता है। तो सेस जो है वो यूनियन लगाता है and need not be shared with states, पूरी यूनियन के पास पावर है। अब वही है कि जो ऑब्जेक्टिव सेस जो लगाया जाता है स्पेसिफिक पर्पस के लिए लगाया जाता है कि ये जो पैसा आ रहा है वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही हो। तो इसको कॉम्पनसेशन स्टेट एक्ट 2017 के तहत इसको स्पेसिफाई किया गया था कि भाई एक्ट यही था ना कि G-, जीएसटी रेवेन्यू जो है वो 14% से हर साल ग्रो करेगा स्टेट का, लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं भाई, दूर दूर तक ये नहीं है। अब स्टेट जिसने कम टैक्स कलेक्ट किया है उनको हम कॉम्पनसेट करेंगे। 14% मान लो नहीं है, इससे कम है तुम्हारे पास, तो हम कॉम्पनसेशन देंगे ना। तो भाई राज्य, राज्यों की जीभ लपलपा गई, लेकिन सब डर तो था ही कि भाई अगर कॉम्पनसेशन ना मिला तब। और ये कॉम्पनसेशन अमाउंट है ये हर 2 महीने में आपको मिलेगा, हर 2 महीने पे मिलेगा और ईयर ऑन ईयर इसको एडजस्ट करते रहेंगे। तो वही 5 साल तक ये स्कीम जो है वो वैलिड थी।
इसीलिए जीएसटी सेस लगाया गया था इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट, मतलब स्टेट के अंदर भी और स्टेट के बाहर भी। और यही है कि अगर मान लो कॉम्पनसेशन जो है वो अंडर यूटिलाइज्ड है, जो कॉम्पनसेशन सेस है अगर हम उसको यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं और पूरा साल खत्म हो जाता है, तो उसके बाद फिर अगेन सेंटर और स्टेट में इक्वली शेयर हो जाएगा। और ये किस पे एप्लीकेबल है? टोबैको प्रोडक्ट्स, एरिएटेड वाटर, इन सब पे। अब बेनिफिट्स यही है कि जो सेंटर बोरो करेगा, बोरोइंग बाय द सेंटर, इसमें जो डिफरेंशियल रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, ठीक है, जो इंडिविजुअल स्टेट्स पे चार्ज किया जाता है, उसको अवॉइड कर सकते हैं। कॉम्पनसेशन सेस फंड यही है कि अगर स्टेट के पास पैसा नहीं है तो यहाँ पे जो राज्य है, जो केंद्र है, वो उसको देगा। मतलब इसी यही कॉम्पनसेशन फंड से, कॉम्पनसेशन सेस फंड से पैसा निकाल के राज्य को दिया जाएगा। तो पान मसाला, टोबैको, सिगरेट, वही लग्जरी गुड और सिन आइटम्स, तो यही चीज है। अब इसमें देखिए बेनिफिट क्या होगा। बेनिफिट, बेनिफिट बस यही है कि कहाँ चला गया यार वो। अच्छा, बेनिफिट वही था कि दो ऑप्शन दिए थे ना, मैंने आपको बताया था कि राज्यों के पास यहाँ पे दो ऑप्शन थे, या तो वो सत्तानवे हजार करोड़ जो है वो आरबीआई से बोरो कर लें, और या पूरा का पूरा दो लाख पैंतीस हजार बोरो कर लें, ठीक है। और कॉम्पनसेशन सेस विंडो 2022 के थोड़ा सा आगे कर देंगे, मतलब 2022 तक पांच साल तक वैलिड था ना, तो हम उससे थोड़ा सा आप आगे कर देंगे, आप आराम से इंटरेस्ट देते रहना। मतलब सत्तानवे हजार करोड़ जो है बेसिकली आप यहाँ पे आरबीआई से बोरो कर सकते हो, ओके। और पांच साल बाद 2022 के बाद भी आप इस अमाउंट को रिपे कर देना। बोरो करने का मतलब है आप लोन लोगे ना, और दूसरा तो आप एक साथ दो लाख पैंतीस हजार बोरो करो, लेकिन उस पर आपको इंटरेस्ट देना, उस पर हमारी कोई लेना देना नहीं। इसीलिए स्टेट राज्यों ने इसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन अभी क्या हो रहा है, अभी सरकार बोल रही है कि भाई देखो एक लाख दस हजार हम पूरा बोरो कर लेंगे, हम, हम आपकी तरफ से बोरो करेंगे और हम आपको दो देंगे, लेकिन याद रखिएगा ये लोन दिया जाएगा, ये राज्यों को ही पे करना है, इसीलिए भारत की डेफिसिट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, फिस्कल डेफिसिट पे। ये एक तरीके से कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ये भारत के लोग, भारत में यहाँ पे भारत सरकार बोरो करेगी और एज अ लोन के तौर पे वो राज्यों को दे देगी, दैट्स इट. और राज्य फिर इस पे इंटरेस्ट पे करते रहेंगे। तो एक्चुअली में जो डेफिसिट होगा वो राज्यों का होगा। वही है, राज्य भी सोच रहे होंगे यार कहाँ फंस गए, कुछ नहीं पढ़ते रहे, इधर से सिद्धांत तक नहीं उतरे।